Kanhaji Blogs में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी को विपत्तारिणी व्रत के बारे में कुछ जानकारी, विशेष जानकारियाँ आप लोगों तक पहुंचाऊंगी। विपत्तारिणी व्रत देवी विपत्तारिणी को समर्पित है, जो कि देवी काली का ही एक रूप है। इस बार Bipadtarini Puja 2 जुलाई और 5 जुलाई 2022 को पड़ेगी। ऐसा कहते हैं कि सीधा रथ से लेकर उल्टा रथ के बीच में जो शनिवार और मंगलवार पड़ती है, उसी में ही विपत्तारिणी व्रत की पूजा पड़ती है। প্রতি বছরে আষাঢ় মাসের শুক্ল তৃতীয়া থেকে নবমীর তিথির মধ্যে যে কোনো শনিবার বা মঙ্গলবার এই ব্রত পালন করা হয়। ऐसी मान्यता है कि जो लोग इस व्रत का पालन करते हैं उन्हें विपत्तारिणी देवी का आशीर्वाद मिलता है और वे परिवार को सभी प्रकार की खतरों से बचा कर रखती हैं। माँ विपत्तारिणी के व्रत की बहुत बड़ी महिमा होती है। इस व्रत को शुरू करने से 3 साल, 5 साल और 9 साल तक पालन करना होता है। এই ব্রতের প্রভাবে পূজারী ব্রাহ্মণকে দিয়ে ঘট স্থাপনা করে হলুদ সুতো দিয়ে দূর্বাসহ ঘটের মুখে বাঁধতে হয়। তারপর স্বস্তি বাচন করে নাম গোত্র ধরে সংকল্প শ্রীক্ত উচ্চারণ করতে হবে। অঙ্গশুদ্ধি, কর শুদ্ধি করে পঞ্চদেবতার পূজা করে মায়ের পুজো করতে হয়। শ্রী শ্রী নারদ মুনি দেবাদিদেব মহাদেবকে জিজ্ঞাসা করেই উত্তর পেয়েছিলেন, আমাদের বিভিন্ন রূপের পুজো করা দেবদেবীর মধ্যে এই দুর্গে দুর্গতি নাশিনী, অভয় বিনাশিনী বিপত্তারিণী মা দুর্গে, এই মা দুর্গে একটা রূপ বিপত্তারিণী, যে নারীর ভক্তি ভাবে এই ব্রত পালন করেন, বিপত্তারিণী মা তার সব বিপদ দূর করেন। সে নারী কখনো বৈধব্য যন্ত্রণা ভোগ করে না। বিপত্তারিণীর পুজোর আগে ও পুজোর দিন কখনো আমিষ খাবেন না। আগের দিন निरामिष यानी कि व्रत के पहले वाले दिन बिना प्याज लहसुन का खाना खाना होता है और ब्रह्मचर्य का पालन करना होता है। व्रत वाले दिन তেরোটা লুচি ও তেরো রকমের ফল প্রসাদে হিসেবে গ্রহণ করুন।
তবে উপোসের দিনে চালের জিনিস খাওয়া একদম নিষেধ। विपत्तारिणी व्रत के दिन सुबह सुबह नहा धो के माँ विपत्तारिणी की पूजा किसी योग्य सत ब्राह्मण से करवानी चाहिए। पूजा में तेरह रकम का फल और तेरह रकम की मिठाइयाँ, तेरह रकम का पान का पत्ता, सुपारी इत्यादि की आवश्यकता पड़ती है। माँ की पूजा में एक धागा, लाल रंग का धागा जिसमें दुर्वा बंधी रहती है, वो भी चढ़ाया जाता है, जिसे व्रत वाले दिन व्यक्ति चौदह गांठों वाली दुर्वा घास लगी एक मौली माँ को समर्पित किया हुआ अपने हाथ में बांधता है। स्त्रियां बाएं यानी लेफ्ट और पुरुष दाएं हाथ में बांधते हैं। इस दिन परिवार के किसी भी सदस्य को मद्यपान पीने की मनाही होती है। व्रत वाले दिन किसी की निंदा नहीं करनी होती है। व्रत वाले दिन किसी से ना तो उधार ले और ना ही उधार दे। व्रत वाले दिन किसी को भी चीनी का दान ना करे, क्योंकि चीनी का संबंध शुक्र से होता है। व्रत वाले दिन व्यक्ति को एक ही समय अन्न खाना है, वो तेरह रकम का जो आप लूची बनाओगे एक ही टाइम खाना है। उसके पहले आप दोपहर में अगर खा रहे हो तो सुबह और शाम को फलाहार रहना है। आप अगर रात के वक्त में खाओगे तो सारा दिन फलाहार रहना है। माँ विपत्तारिणी आशा करती हूँ आप सभी की मनोकामना पूरी करें। आगे के ब्लॉग्स में मैं आपको विपत्तारिणी व्रत पूजा कथा और विपत्तारिणी मंदिर के बारे में बतलाऊंगी। अगर हो सके तो आपको दर्शन भी कराऊंगी। जय माँ विपत्तारिणी।